Hi I am Aryan. आइए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो अभी तक हम लोगों ने सीखा PRESENT INDEFINITE TENSE का अफर्मेटिव सेंटेंस, मैं जाता हूँ आई गो। उसके बाद निगेटिव सेंटेंस, मैं नहीं जाता हूँ I do not go या I don't go. उसके बाद इंटेरोगेटिव सेंटेंस, क्या मैं जाता हूँ do I गो। उसके बाद इंटेरोगेटिव निगेटिव सेंटेंस, क्या मैं नहीं जाता हूँ डू आई नॉट गो या डोंट आई गो। अब हम सीखने जा रहे हैं interrogative sentence with W H family, यानी डब्ल्यू एच फैमिली वाले इंटेरोगेटिव सेंटेंस अब हम सीखने जा रहे हैं। डब्ल्यू एच फैमिली या डब्ल्यू एच वर्ड क्या है, आइए देख लेते हैं दोस्तों। जब किसी हिंदी सेंटेंस के बीच में कब, क्यों, कहाँ, कैसे आदि प्रश्नवाचक शब्द जुड़ा हो तो उसे ही interrogative sentence with W H family या डब्ल्यू एच फैमिली वाले इंटेरोगेटिव सेंटेंस कहते हैं। जैसे मैं कहाँ जाता हूँ, यहाँ पर कहाँ ही आपका डब्ल्यू एच फैमिली वाले वर्ड है। दोस्तों देख लेते हैं डब्ल्यू एच फैमिली क्या-क्या है। कुछ डब्ल्यू एच फैमिली वाले वर्ड, वाट, वाट मतलब क्या, हाउ, हाउ मतलब कैसे, कैसा या कैसी, हु, हु मतलब कौन, किसने और किन्होंने, व्हेन, व्हेन मतलब कब और किस समय, वेयर, वेयर मतलब कहाँ और किधर, वाई, वाई मतलब क्यों, और विच मतलब कौन सा या कौन सी। तो आज का हमारा टॉपिक है W H family with interrogative sentence, यानी प्रश्नवाचक वाक्य वाले सेंटेंस। जैसे तुम कहाँ जाते हो, तुम कब जाते हो, तुम क्या खाते हो, तुम कब खाते हो, यही सब सभी प्रश्न वाले सेंटेंस जिसमें बीच में कब, क्यों, कहाँ, कैसे आए, जिसका पहचान है कहाँ ता है, क्या ता है, कब ता है। और इसका फॉर्मूला है सबसे पहले डब्ल्यू एच वर्ड, उसके बाद do does, उसके बाद सब्जेक्ट, उसके बाद वर्ब और उसके बाद ऑब्जेक्ट। तो एक सेंटेंस ले लेते हैं, तुम कब खाते हो। तो फॉर्मूला देखेंगे। फॉर्मूला में सबसे पहले क्या है, सबसे पहले डब्ल्यू एच वर्ड है। डब्ल्यू एच वर्ड क्या है यहाँ पर, कब। कब का इंग्लिश लिखेंगे व्हेन, सबसे पहले व्हेन लिख दिए। उसके बाद क्या लगाना है, do does लगाना है। आपका यहाँ पर क्या है, तुम कब खाते हो, या तुम है यानी यू है, यू के साथ क्या लगता है, डू लगता है। सबसे पहले डू लगा देंगे। उसके बाद सबसे पहले क्या लिखे, व्हेन लिखे, उसके बाद डू लिखे, उसके बाद सब्जेक्ट लिखना है। सब्जेक्ट क्या है, तुम, तुम का इंग्लिश क्या होगा, यू, यू लिख दिए। उसके बाद क्या लिखना है, वर्ब, वर्ब क्या है, खाना, खाना का इंग्लिश क्या होगा, eat. When do you eat, और यहाँ ऑब्जेक्ट कुछ भी नहीं है, मेरा सेंटेंस बन गया तुम कब खाते हो, व्हेन डू यू ईट।
और एक सेंटेंस लेते हैं, मैं कहाँ जाता हूँ। फॉर्मूला देखेंगे, सबसे पहले डब्ल्यू एच वर्ड लगाना है। यहाँ क्या है, कहाँ, कहाँ का इंग्लिश क्या होगा, वेयर। सबसे पहले वेयर लिखेंगे, उसके बाद क्या लिखना है, do does लगाना है। यहाँ पर क्या है, मैं, मैं का इंग्लिश क्या होगा, आई, यानी आई के साथ क्या लगता है, do. Where के बाद डू लिखेंगे, डू लिख दिए। उसके बाद क्या लिखना है, सब्जेक्ट लिखना है। सब्जेक्ट क्या है, मैं का आई हुआ, वेयर do I. उसके बाद वर्ब लिखना है, वर्ब क्या है, जाना। जाना का इंग्लिश क्या होगा, गो। गो लिख दिए, मेरा सेंटेंस बन गया वेयर do I गो। और यहाँ ऑब्जेक्ट कुछ भी नहीं है। मैं कहाँ जाता हूँ, वेयर do I गो। और एक सेंटेंस ले लेते हैं, हम कब पढ़ते हैं। तो फॉर्मूला देखेंगे, सबसे पहले क्या लिखना है, डब्ल्यू एच वर्ड लिखना है। यहाँ क्या है सेंटेंस में, कब, कब का इंग्लिश क्या होगा, वेन। सबसे पहले वेन लिखें, उसके बाद do does लगाना है। यहाँ पर क्या है, हम है, हम का इंग्लिश क्या होता है, वी, यानी वी के साथ क्या लगता है, डू. तो हम लिखेंगे डू लिखेंगे, सबसे पहले वेन लिखें, उसके बाद डू लिख दिए, उसके बाद सब्जेक्ट लिखना है। सब्जेक्ट हम का वी हुआ, when do we. उसके बाद वर्ब लिखना है, वर्ब क्या है, पढ़ना। पढ़ना का इंग्लिश क्या होगा, read. When do we read. मेरा सेंटेंस बन गया, हम कब पढ़ते हैं, when do we read. और एक सेंटेंस लेते हैं, वे क्यों दौड़ते हैं। सबसे पहले फॉर्मूला देखेंगे, फॉर्मूला में क्या है, डब्ल्यू एच वर्ड है। यहाँ क्या है, क्यों, क्यों का इंग्लिश क्या होगा, वाई। सबसे पहले वाई लिख दिए फॉर्मूला के अनुसार, उसके बाद do does लगाना है। वे है, वे का इंग्लिश क्या होता है, दे, डे के साथ डू लगता है, तो यहाँ पर वाई के बाद डू लगा दिए। उसके बाद सब्जेक्ट लिखना है, सब्जेक्ट वे का दे हुआ, दे लिख दिए। Why do they, उसके बाद वर्ब लिखना है, वर्ब क्या है, दौड़ना, दौड़ना का क्या होगा, रन। मेरा सेंटेंस बन गया why do they run, वे क्यों दौड़ते हैं, why do they run. अब कुछ डज वाला सेंटेंस देख लेते हैं। ही सी नेम it के साथ डज लगता है। तो मेरा सेंटेंस है, वह क्यों जाता है। फॉर्मूला देखेंगे, सबसे पहले डब्ल्यू एच वर्ड लिखना है। डब्ल्यू एच वर्ड क्या है, क्यों, क्यों का इंग्लिश क्या होगा, वाई। सबसे पहले वाई लिख दिए, उसके बाद क्या लिखना है फॉर्मूला के अनुसार, उसके बाद लिखना है do does. यहाँ पर क्या है, वाह, वाह का इंग्लिश क्या होता है, ही, ही के साथ क्या लगता है, डज, तो डज लिख दिया। Why does, उसके बाद सब्जेक्ट लिखना है, सब्जेक्ट वाह का ही हुआ, ही लिख दिए। Why does he, उसके बाद जाना, जाना का इंग्लिश क्या होता है, गो, जो कि वर्ब है, वर्ब लिखना है। Why does he गो, मेरा सेंटेंस बन गया वह क्यों जाता है, why does he गो। और अगर मेरा सेंटेंस हो वह क्यों जाती है, जाती है से किसी स्त्री यानी महिला जाति का बोध हो रहा है, तो यहाँ कुछ भी नहीं करेंगे, ही के जगह सी लिख देंगे। मेरा सेंटेंस बनेगा why does she go.
और एक सेंटेंस ले लेते हैं, राम कब पढ़ता है। फॉर्मूला देखेंगे, सबसे पहले डब्ल्यू एच वर्ड लगाना है। यहाँ पर क्या है, कब, कब का इंग्लिश क्या होगा, वेन। सबसे पहले वेन लिख दिए। उसके बाद क्या लगाना है, do does लगाना है। यहाँ पर क्या है, नाम है, नाम क्या है, राम। एक नाम के साथ डज लगता है तो वेन के बाद डज लगा दिया। उसके बाद क्या लगाना है, सब्जेक्ट। सब्जेक्ट नाम का नाम ही रहता है, तो यहाँ राम लिखे। उसके बाद क्या लिखना है, वर्ब। वर्ब क्या है, पढ़ना। पढ़ना का इंग्लिश रीड लिख दिए। मेरा सेंटेंस बन गया, राम कब पढ़ता है, when does Ram read. तो दोस्तों इससे पहले वाले वीडियो में हम लोगों ने सीखा इंटरोगेटिव सेंटेंस। एक सेंटेंस है क्या मैं खाता हूँ, इसको हम लोगों ने बनाए थे do I eat. अगर क्या पहले हो तो do I eat, सबसे पहले do does लगाएंगे और यहाँ वाट नहीं लगेगा। और अब मेरा सेंटेंस है W H word with interrogative sentence, मैं क्या खाता हूँ। यहाँ पर क्या बीच में है तो सबसे पहले डब्ल्यू एच वर्ड लिखाएगा, तो क्या क्या इंग्लिश क्या लिखेंगे, वाट, वाट आगे लिख देंगे और पूरा वही उतर जाएगा do I eat. मेरा सेंटेंस बन गया मैं क्या खाता हूँ, what do I eat. अगर क्या पहले हो तो डब्ल्यू एच फैमिली नहीं लिखाता है, और क्या बीच में हो, क्या कब क्यों कैसे, तो डब्ल्यू एच फैमिली वाले वर्ड सेंटेंस में सबसे पहले लिखेंगे। अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं और कुछ नहीं वाले सेंटेंस बना लेते हैं, कहाँ नहीं वाले, कब नहीं वाले। तो इसका फॉर्मूला होगा, सबसे पहले डब्ल्यू एच फैमिली वर्ड लिखेंगे, उसके बाद do does लिखेंगे, उसके बाद सब्जेक्ट, उसके बाद नॉट, उसके बाद वर्ब और उसके बाद ऑब्जेक्ट। तो एक नहीं वाले सेंटेंस लेते हैं, तुम कब नहीं खाते हो। फॉर्मूला देखेंगे, सबसे पहले डब्ल्यू एच फैमिली लिखना है। कब का इंग्लिश क्या होगा, when, W H family लिख दिए वेन. उसके बाद do does लिखना है। यहाँ पर क्या है, तुम, तुम का इंग्लिश you होता है, यू के साथ क्या लगता है, do, do लिख दिए वेन के बाद डू. उसके बाद सब्जेक्ट लिखना है, सब्जेक्ट you हुआ। उसके बाद नॉट लगाना है, नॉट लिख दिए। उसके बाद वर्ब लिखना है, वर्ब है खाना, खाना का इंग्लिश ईट हुआ। और यहाँ ऑब्जेक्ट कुछ भी नहीं है तो मेरा सेंटेंस बन गया when do you not eat. एक और सेंटेंस ले लेते हैं, मैं कहाँ नहीं रहता हूँ। फॉर्मूला देखेंगे, फॉर्मूला में सबसे पहले क्या है, डब्ल्यू एच फैमिली, कहाँ का वेयर हुआ। उसके बाद क्या लिखना है, do does लगाना है। मैं, मैं का आई होता है, आई के साथ क्या लगता है, do, where के बाद डू लिख दिए। उसके बाद सब्जेक्ट लिखना है, सब्जेक्ट क्या होगा, मैं का आई, आई लिख दिए, वेयर do I. उसके बाद क्या लिखना है, not, not लिख दिए फॉर्मूला के अनुसार। उसके बाद क्या लिखना है, वर्ब, वर्ब क्या होता है, रहना का, रहना का लिव, लिव लिख दिए। मेरा सेंटेंस बन गया मैं कहाँ नहीं रहता हूँ, where do I not live. और यहाँ ऑब्जेक्ट कुछ भी नहीं है तो मेरा सेंटेंस बना where do I not live.
एक और सेंटेंस ले लेते हैं, हम क्या नहीं पढ़ते हैं। फॉर्मूला देखेंगे, सबसे पहले डब्ल्यू एच फैमिली वर्ड लिखना है, क्या का इंग्लिश वाट लिख दिए, उसके बाद do does लगाना है। यहाँ पर सेंटेंस में क्या है, हम, हम का इंग्लिश वी होता है, वी के साथ डू लगता है, डू लिख दिए, what do, उसके बाद सब्जेक्ट लिखना है, सब्जेक्ट क्या है, हम, हम का English we, what do we, उसके बाद नॉट लिखना है, नॉट लिख दिए, उसके बाद पढ़ना का इंग्लिश रीड होता है, रीड। मेरा सेंटेंस बन गया, हम क्या नहीं पढ़ते हैं, what do we not read. एक और सेंटेंस देख लेते हैं, राम क्या नहीं खाता है। फॉर्मूला देखेंगे, सबसे पहले डब्ल्यू एच फैमिली वर्ड होगा, क्या का इंग्लिश वाट लिख दिए, उसके बाद क्या लिखना है, do does लिखना है। यहाँ पर क्या लगेगा, एक नाम है राम, वहाँ पर डज लगेगा, एक नाम के साथ डज लगता है, what does, उसके बाद सब्जेक्ट लिखना है, सब्जेक्ट नाम का नाम ही होता है तो राम लिख दिए, what does Ram, उसके बाद फॉर्मूला के अनुसार नॉट लिखना है, नॉट लिख दिए, what does Ram not, उसके बाद खाना का इंग्लिश ईट होता है जो कि वर्ब है, ईट। मेरा सेंटेंस बन गया what does Ram not eat. Ram क्या नहीं खाता है का सेंटेंस बन गया what does Ram not eat. तो दोस्तों मैंने इससे पहले वाले वीडियो में बताया आप लोगों को कि सभी सेंटेंस में तीसरे नंबर पर नॉट लगाते हैं नहीं वाले सेंटेंस में, और डब्ल्यू एच फैमिली वाले सेंटेंस में चौथे नंबर पर नॉट लगाते हैं। तो एक देख लेते हैं, तो नहीं वाला एक इजी ट्रिक में देख लेते हैं। तुम कब जाते हो का सेंटेंस बनेगा व्हेन डू यू गो, और तुम कब नहीं जाते हो का सेंटेंस बनेगा, कुछ नहीं करना है, चौथे नंबर पर नॉट लिख देना है, व्हेन डू यू और चौथे नंबर पर नॉट और गो। एक और सेंटेंस देख लेते हैं, वह कहाँ पढ़ती है, वेयर डज she read. वह कहाँ नहीं पढ़ती है, यहाँ चौथे नंबर पर नॉट लगाना है, वेयर डज she और चौथे नंबर पर नॉट और read, where does she not read. मेरा सेंटेंस बन गया नहीं वाला। और एक बात, do not का शॉर्ट डोंट होता है और डज नॉट का शॉर्ट डजेंट होता है, तो यहाँ शॉर्ट में लिख सकते हैं वेयर डजेंट शी रीड। मेरा सेंटेंस बन गया वह कहाँ नहीं पढ़ती है, where does she not read, और शॉर्ट में वेयर डजेंट शी रीड। तो दोस्तों हम लोगों का PRESENT INDEFINITE TENSE आज खत्म हो गया। हम लोगों ने सीखा PRESENT INDEFINITE TENSE में अफर्मेटिव सेंटेंस, मैं जाता हूँ आई गो, निगेटिव सेंटेंस मैं नहीं जाता हूँ I do not go, interrogative sentence क्या मैं जाता हूँ do I go, interrogative negative sentence क्या मैं नहीं जाता हूँ डू आई नॉट गो। उसके बाद डब्ल्यू एच फैमिली में मैं कहाँ जाता हूँ वेयर डू आई गो, मैं कहाँ नहीं जाता हूँ where do I not go. तो इतने सारे PRESENT INDEFINITE TENSE के थे, हम लोगों ने सीख लिया। अब हम नेक्स्ट वीडियो में सीखने जा रहे हैं प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस। तब तक के लिए बाय। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।
को लाइक करें, सब्सक्राइब करें।